Hello everyone and welcome to D S Guruji. Rajasthan police constable, patwari और हाईकोर्ट ग्रुप डी के एग्जामिनेशंस के लिए राजस्थान GK की स्पेशल क्लास को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे राजस्थान के लोक कलाकारों के उपनामों के बारे में। राजस्थान में बहुत फेमस पर्सनालिटीज़ हुई हैं, बहुत फेमस कलाकार यहाँ के रहे हैं जिन्हें अन्य नामों से जाना जाता था, तो उन्हीं के उपनामों को जानेंगे। इस टॉपिक से एग्जामिनेशन के लिए एक क्वेश्चन जरूर बनेगा, बहुत ही महत्वपूर्ण ये टॉपिक है। और राजस्थान GK से जुड़ी बाकी जानकारी आप हमारी वेबसाइट से प्राप्त कर सकते हो। हमारी वेबसाइट है W W W dot D S Guruji dot com, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो आइए जानते हैं राजस्थान के प्रमुख कलाकारों और उनके उपनामों के बारे में। राजस्थान के एक कलाकार थे जिनका नाम था चांद खां। इन्हें जाना जाता है गांधर्व बाईसी के नाम से, और ये टॉपिक प्रमुख व्यक्तित्वों में भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है। तो गुलाम गौस खां थे, इनको जाना जाता था काका के नाम से। तो ये भी पूछा जा सकता है कि राजस्थान के काका कौन थे, तो वो थे गुलाम गौस खां। एक और है मानतोल खां, इन्हें रुलाने वाले फकीर के नाम से जाना जाता था, क्योंकि ये जिस तरह से बताते थे उसी तरह से ये रुला देते थे लोगों को। उदय शंकर, ये भारतीय बेले के जनक हैं। कैलाश जागाटिया, ये क्लोथ आर्ट के जन्मदाता हैं। इसके साथ ही रियाजुद्दीन खां, ये कव्वालों के बादशाह हैं। और महाराव राजा उम्मेद सिंह, इनको श्री जी के नाम से जाना जाता था। ध्यान रखिएगा, इनको श्री जी कहा जाता था। गोपी कृष्ण भट्ट को गोपी जी इनका उपनाम था। अली अकबर खान का उपनाम था जोधपुर के तानसेन। और मेहंदी हसन का उपनाम था सहनसाए गजल। ध्यान रखिएगा, सहनसाए गजल इन्हें कहा जाता था। भूपत खां को मनरंग कहा जाता था। और सीमा मिश्रा का उपनाम था मरुभूमि की कोयल और मरुभूमि की लता। इसके बाद है गणपत लाल डांगी, इन्हें गीगला का बापू या बिज्जू भाई कहा जाता था। और ये क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछा भी गया है कि राजस्थान के बिज्जू भाई कौन है, तो दोस्तों वो है गणपत लाल डांगी। मास्टर गिरिराज प्रसाद, इनको नौटंकी के पर्याय कहा जाता था। अनुश्री गोयल को नृत्यश्री, यानी कि ये मटका नृत्य में फेमस थी इसलिए इनको नृत्यश्री इनका उपनाम था। कमल साकर खां का उपनाम था कामायचा के बादशाह। और सम्मोखन सिंह का उपनाम था खंडार वाणी के प्रवर्तक। नारायण सिंह बेंगनिया के नाम से जाने जाते थे। और महाराजा सावंत सिंह को नागरी दास के उपनाम से पहचाना जाता था। हकीम इब्राहिम खान को डाक टिकट वाले दादा या परदादा कहा जाता था। और गुलाम खां को अगड़ा कहा जाता था। राजकुमार रिजवी को भारत का मेहंदी हसन और श्रीलाल को झंडी का कहा जाता था। तो दोस्तों ये था राजस्थान GK का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। Thank you so much, thanks for watching.